नमस्कार। मैं पिछले आठ दस सालों से देश से लेकर विदेश में नौकरी कर रहा हूँ। कई देश गया और ठीक ठाक कमा लेता हूँ। नए लोग जो है, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आदमी सक्सेस कैसे होगा, आदमी आगे कैसे बढ़ेगा। तो हम लोग मज़दूर आदमी मज़दूर आदमी परदेश आए तो सबसे पहले आप देह चोरी ना करें। देह चोरी मतलब काम से देह न चुराए। लोग बोलते हैं ना, देह चोरी कर रहा है, काम चोरी कर रहा है, तो ये ना करें। आप मेहनत करने का आदत डालिए, आपको कोई आगे नहीं ले जाएगा, आपका मेहनत ही आपको आगे ले जाएगा। आज देखेंगे गांव जवार में भी जो पाँच दस क्लास क्लास पढ़े हैं, अनपढ़ लोग आगे बढ़े हैं, तो वो लोगों को कोई लॉटरी नहीं लगा है, ये एक ही बार आगे बढ़ गए हैं। वो बहुत मेहनत किए हैं। उनके पीछे की कहानी देखिएगा, उनके पीछे का काम देखिएगा, तो वो पता चलेगा कि कितना वो लोग मेहनत किए हैं तो आज आगे बढ़े हैं। तो कोई शॉर्टकट नहीं होता है आगे बढ़ने का, पैसा कमाने का। आप मेहनत करेंगे, आपका मेहनत आपको आगे ले जाएगा। आप ही अपने आप को आगे ले जा सकते हैं, दूसरा कोई ले जाने के लिए नहीं आएगा। आपको ऊपर बढ़ना है, आपको पैसा कमाना है, तो आप खूब मेहनत कीजिए। शुरू शुरू में तो बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, फिर जाकर एक आप कारीगर बनिएगा और पैसा कमाइएगा और ज़िंदगी में आगे बढ़िएगा। देश में भी बढ़िया कारीगर बन गए तो आपको कोई कंपनी ठेकेदारी दे देता है, आप ठेकेदार बन के कमाते हैं। विदेश में आ गए, यहाँ भी कोई कंपनी में आप मेहनत कर रहे हैं, बढ़िया कारीगर बन गए मेहनत करके, और उच्च अधिकारियों के नज़र में है कि हाँ आप मेहनत करते हैं, तो वो लोग आपको फोरमैन सुपरवाइज़र बना देते हैं, या भाई काम कराओ, अब आपको काम मालूम है। तो आप मेहनत कीजिए, मेहनत मेहनत से ही आप आगे बढ़ेंगे, दूसरा कोई उपाय नहीं है। ज़िंदगी में मेहनत कीजिए और आगे बढ़िए। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और लाइक कमेंट ज़रूर करें। जय हिंद।